नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। कोरोना की रफ्तार अब डरा रही है। Bihar में संक्रमण के आंकड़े नए रिकॉर्ड पर हैं तो मरने वालों की भी संख्या तेजी से बढ़ रही है। साल 2020 और 21 में तुलनात्मक देखें तो अब तक एक दिन में इतने लोगों की मौत कभी नहीं हुई। एक साथ 24 लोगों की 24 घंटे में मौत के बाद अब तमाम लोग जो हैं दहशत में हैं। Bihar की बात करें तो Bihar में एक साथ संक्रमण के 6000 से ज़्यादा मामले सिर्फ 24 घंटे में सामने आए हैं, जबकि एक्टिव मरीजों की संख्या उनतीस हज़ार अठहत्तर पर पहुंच गई है, जो कि पिछले 15 दिनों में ही सामने आए हैं। Bihar में होली के बाद से लगातार कोरोना संक्रमण के मामले में लगातार तेजी दिख रही है। स्थिति ये हो गई है कि अस्पतालों में बेड नहीं है, ऑक्सीजन की सप्लाई भी कई अस्पतालों में नहीं है और वहाँ पे अब लोगों के लिए नो एंट्री का बोर्ड लगा दिया गया है। यानी कि कोरोना से संक्रमित मरीज अब अस्पताल में नहीं पहुंच सकते क्योंकि वहां पर ऑक्सीजन सिलेंडर की व्यवस्था नहीं है। अस्पताल प्रबंधन ने साफ कह दिया है कि अगर आपके पास ऑक्सीजन का सिलेंडर है तब भी अस्पताल में आएं, क्योंकि अब उनके पास कोई संसाधन नहीं है। ऑक्सीजन की किल्लत लगातार मिल रहे कोरोना संक्रमित मरीज और जिस तरीके से भयावह रफ्तार से कोरोना का से पीड़ित जो मरीज हैं उनकी मौत हो रही है, वो आंकड़े डराने वाले हैं। अगर बात कर ली इस 24 घंटे के पहले के 24 घंटे में तो पूरे Bihar में 22 लोगों की कोरोना के संक्रमण से मौत हुई थी और ये आंकड़ा अगले दिन बढ़कर के, यानी कि जब ये वीडियो हम शूट कर रहे हैं तो 24 घंटे में ये आंकड़ा 24 पे पहुंच गया है। Bihar में लगातार मरने वालों की संख्या में भी तेजी आ रही है। संक्रमण की रफ्तार तो तेज है ही, मरने वालों का भी जो आंकड़ा है वो तेजी से सामने आ रहा है। अस्पतालों में बेड से लेकर के ऑक्सीजन तक की किल्लत और उन किल्लतों के बीच में दम तोड़ने को मजबूर हैं लोग। आप कह सकते हैं कि पूरा सिस्टम ही दम तोड़ चुका है। दिल्ली से लेकर मुंबई, मुंबई से लेकर के बेंगलुरु, इन तमाम जगहों पर कमोबेश वही स्थिति है। आंकड़े डरा रहे हैं। किसी किसी राज्य में तो चालीस हज़ार से ज़्यादा संक्रमण के मामले एक दिन में सामने आते हैं। दिल्ली भी अब उसको बहुत तेज़ी से चेज कर रहा है और अब सोलह हज़ार से ज़्यादा संक्रमण के मामले तो अकेले दिल्ली में आए हैं, तो Bihar भी कहीं से पीछे नहीं है। एक दिन में जब कोरोना को लेकर के जो की गई जांच है उसके दायरे को बढ़ाया गया, एक लाख से ऊपर जांच जब राज्य भर में की जा रही है जिसमें आरटीपीसीआर और एंटीजन टेस्ट शामिल हैं, तो संक्रमित मरीजों की संख्या में भी तेजी दिख रही है। और सबसे खास बात ये कि ये तेजी इतनी है कि राज्य के अंदर में जो एक्टिव मरीज हैं उनकी संख्या उनतीस हज़ार अठहत्तर पर पहुंच गई है, जो कि साल 2021 के अगर अप्रैल महीने की बात करें तो उससे करीब करीब 100 गुना ज़्यादा है। Bihar में भयावह रफ्तार है कोरोना की। पहले किसी किसी जो शहर हैं या किसी किसी ज़िले से संक्रमण के मामले दो, चार, दस और सौ इस तरीके से आते थे। अब राजधानी patna में ही अकेले सिर्फ इक्कीस से ज़्यादा संक्रमण के मामले सामने आए हैं और यही डरा रहा है। ऐसे में News4Nation आपसे अपील करता है कि आप भी दो गज दूरी का ख्याल रखें, मास्क पहनें, खुद को सैनिटाइज रखें, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना आम और ख़ास को अपनी गिरफ्त में ले रहा है उससे ऐसा लग रहा है कि किसी का बचना मुश्किल है। लिहाजा इन तमाम चीज़ों का ख्याल रखें, सामाजिक दूरी बनाए रखें और अगर कोई भी सिम्टम्स नज़र आएँ तो तत्काल जांच करवाएं, खुद को आइसोलेट रखें और कोरोना के फैलते चेन को तोड़ने में मदद करें। नमस्कार।